ओम श्री विष्णवे नमः। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ आश्विन मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी के बारे में, और ये पितृपक्ष में पड़ने वाली एकमात्र एकादशी भी होती है। एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, कब खोला जाएगा, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, एकादशी की तिथि कब से लेकर कब तक रहने वाली है और द्वादशी तिथि कब से कब तक रहेगी और व्रत का पारण मुहूर्त क्या रहने वाला है। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं एकादशी की तिथि के बारे में। 2 अक्टूबर शनिवार के दिन पड़ने वाली यह एकादशी है इंदिरा एकादशी, और इस दिन पितरों को प्रसन्न करने के लिए, उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए भी पूजा की जाती है। एकादशी की तिथि प्रारंभ हो रही है 1 अक्टूबर की रात ग्यारह बजकर चार मिनट से और ये तिथि समाप्त हो जाएगी 2 अक्टूबर की रात ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर। इसके साथ ही द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 2 अक्टूबर की रात ग्यारह बजकर बारह मिनट से और ये तिथि समाप्त हो रही है 3 अक्टूबर की रात दस बजकर तीस मिनट पर। एकादशी के दिन सूर्योदय का समय रहेगा 2 अक्टूबर को सुबह छह बजकर बाईस मिनट और इस दिन सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर नौ मिनट पर। व्रत के पारण वाले दिन यानी कि 3 अक्टूबर को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर बाईस मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर आठ मिनट पर। व्रत के पारण का मुहूर्त और तिथि रहने वाली है 3 अक्टूबर को और व्रत का पारण मुहूर्त रहेगा सुबह छह बजकर तेईस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट तक। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। साथ ही अपने सभी आराध्य देवी देवताओं का ध्यान करके आज के दिन आपको अपने पितरों को भी प्रणाम करना चाहिए। संभव हो तो आज के दिन आप यथासंभव अपनी सामर्थ्य के अनुसार कुछ न कुछ दान करें और अपने पितरों के नाम से भी दान जरूर करें। इंदिरा एकादशी के दिन भगवान शालिग्राम की भी पूजा की जाती है। अगर आपके घर पर शालिग्राम भगवान की तस्वीर या मूर्ति नहीं है, तब आप ऐसे में अपने आसपास जो भी मंदिर है वहां जाकर शालिग्राम भगवान के दर्शन कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं इंदिरा एकादशी की पूजा विधि और इस दिन सुनी जाने वाली कथा के बारे में, तो मेरे चैनल पर आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। साथ ही अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय लिखने के साथ साथ मुझे बताइएगा कि ये जानकारी आपको कैसी लगी।